साधान, खबरदार, खोश्या इस की जग़ा मनोज शर्मा की जगा मनोज शर्मा का नाम मौयारी, मनोज पटेब मनोज यारो, मनोज ाठाव, मनोज मीना रख के लेख दीजिये मनोज गुर्जर चंबल में बहुत बड़ी संख्या में गुर्जर आवादि जिसके आधा मुझे लगता है कि ये फिल्म गरीबी की फिल्म नहीं है, ये फिल्म हिंदी मीडियम के एक बच्चे के काम्याभी हासिल करने की फिल्म नहीं है, बलकि ये फिल्म प्रिविलेज की फिल्म है, ये फिल्म विशेशाधिकारों की फिल्म है, ये फिल्म जन्मजात विदिए विडियो इन दोनों को अगर चोटे चोटे वीडियो में देखें गे तिम उस एक पूरे परिगटना को समझ में आशानी होगी इस फिल्म को आप चपल वाजों की फिल्म का सथे इस विद्नी समयने से अंगलेजी करशब्द क्यों नहीं समझना है और यह नहीं समझ पचीशती सन्योग आपके तो मैंने गिनाए यह सारे सन्योग है इसलिए मैं पढ़ा हूँ यह संजोग मुझे इसलिए मिल रहा है कि एक स्पेसिक सिटुएशन में हूँ हर किसी को नहीं मिलेगा इसके विए से बाकी लोगों का इस विए से नहीं हो रहा है को कम मेहनत कर र हो सकता है कि आपको मुझबर गुसा आए आपको हो सकता है कि अपने तै मापदंडों मानदंडों को जब ठेस पहुंचती है तो तक्रीफ होती है और बात हो रही है एक ऐसी फिल्म की जिसके बारे में आम तोर पर सारे लोगोंने तारीफें ही तारीफें की है और जब सब आम राय, लगभग राश्ट्रिय सहमती हो किसी बात पर फिल्म बहुत शांदार है लंबे समय के बाद ऐसी फिल्म आई है और एक आदमी किस तरह से गरीबी से गुर्वस से उठकर उचाई हासिल करता है और मेहनस से दुनिया में कैसे सब कुछ हासिल किया जा सकता है इसकी दास्तान है ऐसी फिल्म के बारे में जब आप क्रिटिकल गेज डालते हैं अपनी आलोचनातनक दृष्टी डालते हैं बहुत सारे लोगों को तकलीफ हो सकती है इसलिए पहले ही मैं अलर्ट कर रहा हूँ बाद में मत कहिएगा कि आपने ये क्या कर दिया तो जिन लोगों को फिल्म से धार्मिक हद तक प्यार है जो उसके बारे में कुछ भी नहीं सुनना चाहते हैं ऐसे लोग क्रिपया इस वीडियो कर ना देखें क्योंकि उनको तकलीफ होगी गारिंटेड तकलीफ होगी बारवी फिल्ट मोटे तोर पर देखिए इसको जिस तरह से समिक्षकों ने और में इस्ट्री मीडिया से लेकर सोसल मीडिया में जिस तरह से इस फिल्म को देखा गया यह फिल्म अंडर डॉग एचीविं सम्थिंग फिल्म है यह फिल्म करीबी से उठकर काम्यावी हासिल करने की फिल्म है इस तरह से इस फिल्म को पोट्रे किया गया है कि किस तरह से चंबल के एक छोटे से गाओं का एक गरीब सा बच्चा दिल लिया किस तरह से I.S. officer बन जाता है, I.P.S. officer बन जाता है, यह दास्तान है, simple narrative एक तरह से आप देखें, जिसको बोलते हैं कि linear film है, तकलीफ, गरीबी, संगर्स, काम्याबी, मतलब step by step, मैं इस film में कम से कम 12 ऐसी बिंदु मैं देख रहा हूँ, और film में आपने भी इसको देखा होग जिसके आद मुझे लगता है कि यह फिल्म गरीबी की फिल्म नहीं है, यह फिल्म हिंदी मीडियम के एक बच्चे के काम्याबी हासिल करने की फिल्म नहीं है, बलकि यह फिल्म privilege की फिल्म है, यह फिल्म विशेशाधीकारों की फिल्म है, यह फिल्म जन्वजात कह सकते हैं इस फिल्म में कई किरदार बार बार चपल उठाते हैं और चपल से किसी न किसी को मारते हैं या चपल दिखाते हैं और ये सारा कुछ उसी परिवार के लोग करते हैं जिस परिवार के मनोज शर्मा IPS बाद में बनते हैं सबसे पहलीवार चपल उस परिवार का जो मुखिया है मनोज के पिता मनोज के बाब वो अपने अधिकारी को अपने से उच पदस्त अपने से बड़े पद के अधिकारी को चपल दिखाते हैं और आरोप लगाते हुए जिस आरोप की सत्यता साथ हमें नहीं मालूम कि फाइनल करता है तो इसकी बादचीत के बीच में वो चपल दिखाता है और इसकी वज़े से पाद में फिर उसको नौकरी से बरखास्त किया जाता है तो पहली बार मनोज के पिता चपल दिखाते हैं दूसरी बार मारते हैं दूसरी बार चपल मनोज के भाई मारते हैं जो की एक जुग का दिकरात है तिसरी बार चप्पल चलते चलते बझ जाता है जब मनोज पर सबार्टा मेनेजर एक मिलाज़न लगाता है और मनोज कर दिखा तो पाल मारते हैं अब भारतिय समाज में कोई परेवार बार बार चप्पल मार और दिखा रहा है कितना बड़ा privilege होगा जब आप MLA के चंचे को चपल मार रहे हैं, आप विधाय के लिए काम करने वाले का धिकारी को चपल मार रहे हैं, आप जिनके लाइब्रेरियम से आपको पैसे मिल रहे हैं, उसके मैनेजर को आप चपल मार रहे हैं, ये privilege कितने लोगों को हासिल हैं, कर सकता हैं, क्या ये वो भी कर सकता हैं, सोचकर देखें, हो सकता है, कि कर सकता है, वो सकता है, मुझे नहीं मालूँ, दूसरी बात, चपल के बाद इस फिल्म में बंदूकें भी निकलती हैं, एक डाकिया, पनोज के पिता की बरकास्त्री की खबर लेकर उनके घर आता है, और उसके घर में पहले तो उनका भाई धंकाता है, दादी उनको धंकाती है, फिर दादी का थेचाज बंदूक अंदर से ले आता है, फाइरिंग करने कोशिश रती जो हाई फाइरिंग होके रह जाती है, घर में लाइसेंसी बंदूक है, और उसके दादी को ये चलाने का ह और दिखा कर भी आप एक सरकारी अधिकारी पर कंचारी पर बंदूग की फाइरिंग करते हैं और इसके बावजूद आप बिल्कुल साप बचे रह जाते हैं बल्के करने का आप आप तो साहस ही कहां से आता हैं तो विशेशाधिकार के लिस्ट में ये दूसरी कहानी ये है ज जो मनोज के भाई और मनोज जब मिलकर वो जुगार चला रहे होते हैं और MLA के गुंडे या चमचें के साथ उनकी लड़ाई होती है उसकर पुलिस उनको एरेश्ट करके ले जाती है जुगार उनका रोक कर थाने में दोनों भाई का जगडा होता है वहां के थानेदार के लगता है कि जा मनोज घर से बंदूग लेया दुनाली लेया और थानेदार मनोज को दुनाली ले जाने के लिए जाने देता है जा भारती थाने में ये संभव है कि कोई दो नौजवान लड़के ये करके और थानेदार के साथ निकल लेया मुझे तो लगता है कि वह वहां से मनोल दौडता हुए DSP के घर पे पहुच जाता है DSP का दरवाजा उसके लिए खुल जाता है DSP को वहां पोस्त आ है व्यूस्ता पोस्त आ है DSP इसके बाद सुन लेता है और DSP आकर ठाने में दोनों भाईयों को चुड़ा देता है इतने सारे संजोग सब के साथ संभव है क या इतनी आसान बात है इतना नॉर्मल है तब यह देश क्या इतना ऐसी लिनियर तरीके से चल रहा है तो मुझे लगता है कि दूसरा प्रिविलेज भी जो है तीसरा प्रिविलेज वो भी आम तोर पर सामानने भारतियों के लिए उपलब्द नहीं है मनोर्श शर्मा और उसक हासिल कर रहा है तो मनोर्श के दादा भारतिय फौज में नॉन कमिशन्ड आफिसर मतलब सुम्भवता जेशियों सुवेदार पद पर हैं और वहां से उसकी वज़ा से उनकी दादी को पेंसन मिलती है पिता सर्मकारी कर्मचारी है घर में जमीन है गाय है तो यह कोई बीप इस फिल्म में जो दिखाया है उसके हिसाब से पुष्ट्री तो घर में लाइसेंसी बंदूक है मतलब यह सामायनी स्थिती नहीं है घर से पढ़ने के लिए बच्चे को बाहर भीजा जा रहा है इतने पैसे हैं मुकदमे लड़े जा रहे है तो यह सामायनी परिवार नहीं worship कि घर के अंदर तो चलती है बलकि और बादी से में पुझे बोल लीजिए कि पिता घर में कवीताय कुछा मतलब हम इसके अलाबंब आप देखेंगे तो यह घर चलती हैMaybe बारवी पास कर लेगा तो इसको नौकरी मिल जाएगी, यह कॉंफिडेंस भी बहुत असमान्य सा कॉंफिडेंस है, लब 1995 में, 2005 में IPS बनते हैं मनोर शर्मा, तो उस समय तक रोजगार के इतनी समान्य इस्तिति नहीं थी, उससे 4 सर पल एक कहानी माल ले, तो 2000 के आसपास बच् कर लेगा तो इसको सरकारी नौकरी मिल जाएगी, यह कॉंफिडेंस भी असमान्य है, यह कॉंफिडेंस भी कहां से आते हैं देखना पड़ेगा, इसका भी सुख जानना पड़ेगा कि यह कॉंफिडेंस, भारवी पास कर लेगा तो बस sit हो जाए पहन गई, यह भी बहुत स सामानी स्थिती नहीं है, मैंद्धिप्रदेश वगरंब रुजगारी को जो हाल है उसमें ये समान्य कहानी नहीं है, छठा पॉइंट, मनोज प्रेजविट हो जाते हैं, पृतियोगिता परिक्षा की तयारी के लिए वो ग्वालियर आते हैं, वहाँ पर उनका बक्सक हो जात माता है जिस पूरा नाम बताया या पता नहीं गया है, लेकिन ये समय यदो सित्यों में होता नहींने सारे अच्छे संड्योग में होते हैं, किसी कि हो रहे हैं ये कुछ और लेकर आया है पता नहीं kafir पर मुझे तो यकीन नहीं है कि यह कहानी सिंपल है, वहाँ एक कोई मिश्टर पांडे मिलते हैं, वो उसको दिल्ली ले आते हैं, यह भी मतलब क्या मिश्टर पांडे को यह पता चला होगा कि वो मनोज शर्मा है, मनोज शर्मा की जगह क्या कोई और नाम होता तो भी वो ले आते, आप विचार कीजिए, मुझे लगता है कि कहानी यहां पर भी लिनियर नहीं है, जेटिल है, दिल ले आने के बाद मनोज की लाइफ में कौरी भही आते हैं, जिनको OBC बताया गया है, और OBC जोने के नाते, चटी बार परिक्षा दे रहें, UPSC की मेंस क्लियर कर चुके इंट्रिवू देंगे, तो वो एक तरसे शागिर्दी में इनको ले लेते हैं, और बहुत सारी तरह से उनको मदद करते हैं, गोरी भाईया बाद में जब अपनी पास नहीं होते हैं, तो चाई की दुकान खोल लेते हैं, मुझे लगता है कि पूरी दिल्ली में, क्या पूरे देश में, जो सिविल सर्विस की परिक्षा दो बार पास कर चुका है मेंस, वो चाई तो नहीं ही बेचेगा, वो कुछ और कर लेगा, बहुत सारी उसकी कबिलियत का एक लेवल होगा है जहां पर वो, मनुझ शर्मा को अपना घर दे देते हैं, एक नौकर दे देते हैं, और इसके बाद वो तैयारी करता है, तो यह सब भी मतलब इतने संजोग किसी एक आदमी की जीवन में आते नहीं है, स्रद्धा जोशी के साथ जो अफेर मनुझ का होता है, यह भी जोशी और शर्मा के अफेर में कोई नौन लिनियरिटी नहीं है, मतलब वो कोई कंटिनुटी कहीं पर ब्रेक नहीं है, भारती समाज के हिसाब से ही वो सारा कुछ है, और सब कुछ होते वे भी, जब पता चल है, मनुझ चद्धा के पिता को कि दड़का अब मेंस क्लियर कर चुका है, या मेंस मतलब मेंस क्लियर कर चुका है, तो फिर वो उसको आने देते हैं, इंटर्व्यू के समय भी वो आती है, तो मतलब एक सुखद अंत की तरफ कहानी बहुत आसानी से, ऐसी कहानियां बढ़ स परिवार का होने से एक जल्ली के अच्छी कोचिंग इस तरह से हो नहीं सकता है, तो यह भी एक बिंदू है, जिस पर की विचार करना चाहिए, मुझे लगता है, कि यहां पर भी एक नॉन लिनेरेटी है, वैसे यह नवा पॉइंट है, मेरी परिवाचिक्ता, दस्मा आधिकारी बन चुका है, सारी सेक्रिटी जो पार करके वो जाता है घर के अंदर, और मेंटोर करते हैं, फिर मेंटोर सिप उसको मिल जाती है, उस आई एस ऑफिसर की, यह भी बहुत असमानिने सा संजोग है, जो आम तोर पर लोगों की लाइफ में नहीं होने वाला है, जो पर इच्छा दे रहे हैं, अगर वो सोच रहे हैं कि उनको इस टॉपर से गाइडेंस मिल जाएगा, यह कितने लोगों की लाइफ में होगा, अंतलब एक लाइफ में एक या एक लाइफ में दो, बहुत हुआ तो, आम तोर पर यह होता नहीं, तो मनोज की प्रिष्ट भूम आप देते हैं, आपने भी देखा आगा, वो एक भासन भाजी वेल अंदाज में बहुत सारी चीज़ें कहते हैं, तो बिरोक्रेसी उस तरह से चलती नहीं है, तो इसको का दिया जाता है, कि आप बाहर जाएए, इस पीच में यह भी देखा जाता है, कि बहुत सामाजिनी सा इंडियन एक्सपेस पढ़ रहा होगा, सारे लोग पढ़ते हैं, तो देखता परिच्छा देना होला, अगर हिंदी से भी परिच्छा के तयारी कर रहा है, तो यह अरवार तो पढ़ता ही पढ़ता है, इंग्लिस मीड चैनल देख रहा होगा, निश्ची तुरुप से सब क कहा जाता है देखने के लिए, उसको इतनी समयनी से अंग्रेजी का शब्द क्यों नहीं समझ में आया है, और यह न समझ में आना, अगर मनोज शर्मा के जाग किसी और के साथ होता, तो इसको कितना बड़ा गधा माना जाता है, तो बहुत सारे, मैं बलके I.S. officers को जानता जो हिंदी बैक्राउंड से आया है, उन्होंने अंग्रेजी में में मेनत की, अंग्रेजी में उन्होंने परिक्षा दी और इंग्लिश में इंट्रिवू दे कर आसा उठ हो कर आज बिजने जगा बिजने पदों पर है, तो यह संघर्स किये बबैर भी मनोज महान है, और व अगर मैं देख रहा है, तो पुछी तरह से सवर्ण बोर्ड था, उसमें अलाकि और बाहर से एक्सपर्ट वगर गुलाए जाता है, उसमें वर्ग की लोग हो सकते हैं, यह कुछ तो हुआ है, जो बहुत सामान्य नहीं है, जिसकी वज़ा से यह हुआ होगा, और यह मुझे सुमदायों के लोग हैं, तुमाम लेंग्विज के लोग हैं, दिल्ली में होने के वज़े से आप अगर हिंदी में इंट्रिवू दे रहे हैं, तो इंग्लिज के बाद आप प्रिविलेज की सीड़ी में दूसरे नंबर पे हैं, उसके बाद वाले के लिए कोई गुन जाइ में खड़े हैं तो ये 12 मिंदू के बाद फिर मैं सोचता हूँ कि मनुझ फिर युकाम्याभी हो सको कैसे देखा जाए दो theoretical framework मुझे यहाँ पर मदद करते हैं इस बात को समझने में कि यह क्या हुआ होगा नमबर वन प्रोफेसर पेगी मेकिन्टोस का वाइट प्रिवलेज की जो थेयरी है वो मुझे इस पामले को समझने मदद करती है और दूसरी थेयरी है सी राइट मिल का sociological imagination इन दोनों थेयरीज को अगर आप पढ़े है इसके चोटे-चोटे वीडियोज आप देख सकते हैं sociological imagination इन दोनों को अगर आप चोटे-चोटे वीडियोज में देखेंगे तो मुझे अलगता है कि इस पूरे परिगटना को समझने में आशानी होगी जैसे होता है ना कोई एक कंडिट थी जो अभी दो-तीन साल पर लेजिस से पूछा गया था कि साड़ी का आपका जो फॉल है उस पर किसकी डिजाइन बनी हुए और उसको उस साल का इंटर्वीव की वो टॉपर थी 215 नंबर मिले थी जो उस साल का सबसे ज्यादा नंबर थ बैसे इसके साथ ही होता है लोग अपना समाज और अपनी पीछे चोड़के तो आ नहीं सकता है आदमी आत्मान सुथ टपक नहीं सकता है इसका बैस का लाब अलग लग लोगों का अलग धंसे गिलता है लेकिन चोंकि इंटर्वी बोर्ड में और UPSC में सवन जादा होते है तो उनको ज्यादा इसमें वेटेज है इस पर काफी रिसर्च भी हो चुका है कि इंटर्वी में किस तरह से जो सवन कंडेट है उनको ज्यादा प्रेफरेंस आता है तो यह एक फैक्ट है जो कि रोहलोवे लंदन के एक रिसर्चर अर्विन कुमार ने भी इस पर रिसर्च किया काफी लोग इस पर रिसर्च अलड़ी कर चुक है फैक्ट है जानती है सरकार भी जानती है तो यह दो सोशल जो फ्रेम है इसमें तो जी देखिए प्रिविलेज जो है वो हमेशा विजिबल नहीं होता है जिसको मिल रहा है उसको भी कई वार विजिबल नहीं होता है लेकिन वो उसके साथ चल रहा होता और खास समय में उसको वो निकाल कर उसका इस्तिमाल कर ले सकता है यह लगभग आपके बैंक की वो FD है जिसके बारे में आपको भी पता नहीं लेकिन वो है और जो इस्तिमाल कर रहा है, उसका दोश भी नहीं है, लेकिन वो उस प्रिविलेज को हासिल कर रहा है, एटलिस्ट इमानदारी की उम्मेद उससे की जाती है, उसको पता रहे जब वो इस्तिमाल कर रहा है, कि मैंने इस प्रिविलेज का इस्तिमाल किया है, यह इंट्रिवी में जब उसको दुबारा बुलाएगा तो पता होना चाहिए कि अगर एक कर्गा स्का कोई खाद होता तक स्कुल्बारा नहीं बुलाएजाता है और होगान होगी स्कूलों होगा तो नहीं बुलाएजाता पर दोस्तों का नेटवर्क मिल जाता है जो अगर वकालत में घुचरा है रोज के बाप अगर जाज है तो इसको कोलिजियम में बेनिफिट मिल जाता है तो यह सब प्रिविलेजेज है इसका इस्तिमाल हरा अदमी नहीं करता है लेकिन उसके पास होता है और अक्सर जब जरत पड़ती है तो लोग उसको कर लेते हैं तो यह जो इन्विजिबल नैपसेक है इन्विजिबल बैकपैक है यह मनोज के कंधे पर लदा हुआ है मनोज को मैं उसके लिए दोस्त नहीं दे रहा हूं कि उसका पैदा हुए जहां हुए तो हुए अब उस प्रिविलेज वाले परिवारके में अगर पैदा हुए तो मनोज का कोई दोस्त नहीं है या वो प्रिविलेजिज के साथ चल रहे हैं जर्वत पड़ेगी तो निकाल के उसका इस्तिमाल करेंगे ही करेंगे तो मनोज ने इसका इस्तिमाल किया है दूसरी जो थेओरी है सोशियोलोजिकल इमेज की उसको को समझने की जरुत है कि किसी यएक काrove कि जो कहानी है उसके साथ एक समय की भी कहानी चलती है तो एक आदमी की जो बायोग्राफी है और ठाइम की जो जर्णी है इनके बीच में जग़ में जग़़़ब्स चीजें फिर होते हैं, उन इंटरसेक्शन पर टूथ है जैसे अगर आपने 2009 में इंजिनेरिंग के परिच्छा पास की और अगर उस साल आपको नौकरी नहीं मिले तो इसका मतलब यह नहीं है कि पढ़ने लिपने में घराब दे। 2009 चुकी मंदी का शाल था और उस साल में प्लेस्मेंट्स नहीं हुए जन्रली आम पर डांसाइजिंग थी इस वज़े से 2009 में आपकी बायग्रफी 2009 में काट रही है उस जगा पर जब आप प्लेस्मेंट्स चाह रहे हैं और इस वज़े साप फेलियर हैं। तो इसी तरह से आपके समाज की भी एक जर्नी है उस समाज में जो प्रिविलेज्ट है उनको प्रिविलेज्ट का फाइदा मिलता है। अभी हम नहीं कह सकते हैं कि प्रिविलेज्ट खतम हो जाएंगे। लेकिन हां एक बेसिक अंडरेस्टेंडिंग होनी चाहिए कि हमें प्रिविलेज्ट मिल रहा है। और हमारी काम्यावी सिर्फ हमारी काम्यावी निया इसके पीछे पचीश-तिस सन्योग आपके जो मैंने गिना है। यह सारे सन्योग हैं, इसलिए मैं पढ़ा हूँ, यह सन्योग मुझे इसलिए मिल रहा है कि एक स्पेसिफिक सिच्वेशन में हूँ, हर किसी को नहीं मिलेगा। इसके वैसे बाकी लोगों का प्रिष्ट में नहीं होना, इस वैसे नहीं हो रहा है को कम मेनत कर रहे हैं। इसलिए करें, वो क्योंकि उनको वो सारे सन्योग उनकी लाइफ में नहीं आ रहे हैं। तो इस बात मुझे लगता है कि समझने की जुरत है। अगर मैंने इस समिच्छा के जरी आप लोगों का दिल दुखाया है तो मैं आपसे बहुत-बहुत माफी मांगता हूँ, लेकिन मेरा इराधा आपका दिल दुखाने कही था, मैं आपके तै मांदोन्नों को तोड़ना ही चाहा रहा था। बहुत-बहुत शुक्रिया, धन्यवाद।